हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का exam Master चैनल में। और हिंदी गद्य पद्य संज्ञा और सर्वनाम के बाद ये अगला लेक्चर होगा विशेषण पर। तो दोस्तों, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें। आपको इसी तरह टॉपिक वाइज हिंदी, फिर इंग्लिश, फिर गणित, फिर विज्ञान, इस तरह से लेक्चर्स आगे मिलते रहेंगे। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे विशेषण की, विशेषण की परिभाषा, इसके भेद, इसके प्रयोग, सारे मुख्य बिंदुओं पर बात होगी इस वीडियो पर। और इसके बाद मैं बताऊंगा आपको हमारे व्हाट्सएप स्पेशल ग्रुप से आप कैसे जुड़ सकते हैं और नोट्स कैसे पा सकते हैं हमारे अपनी ctet या लिखित परीक्षा की तैयारी के लिए। हम आपको टॉपिक वाइज नोट्स देंगे जिससे आपकी तैयारी बिल्कुल स्पेशल हो जाएगी। तो वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगा तरीका, जरूर जुड़े रहिए। शुरू करते हैं विशेषण शब्दों की पहचान। इसमें परिभाषा की अगर हम बात करें तो जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, जी हाँ, विशेषण शब्द मतलब विशेषता बताने वाला। किसकी विशेषता? संज्ञा और सर्वनाम की, संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता। जी हाँ, विशेषता किसकी बताते हैं? संज्ञा की और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, इन्हें ही विशेषण कहा जाता है। जैसे खट्टा आम, काली बिल्ली। खट्टा आम मतलब आम क्या है? खट्टा है। बिल्ली मतलब बिल्ली की विशेषता क्या है? बिल्ली काली है। ठीक है, तो इस तरह से विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहा जाता है। बात करें अगर इनके भेद की तो चार प्रकार के विशेषण होते हैं। चलिए मैं चारों प्रकार आपको समझा दे रहा हूं। देखिए, पहला जो प्रकार है विशेषण का वो है गुणवाचक विशेषण। गुणवाचक विशेषण जिन विशेषण शब्दों द्वारा किसी संज्ञा अथवा सर्वनाम में गुण, आकार, समय या देश की विशेषता, गुण, आकार, समय व देश, इनकी विशेषता बताई जाती है या पाई जाती है, इन्हें ही गुणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे सरल, कठिन, अच्छा, बुरा। लिख लें गुणवाचक विशेषता अपने नोट्स में, जो आप नोट्स बना रहे हैं लेक्चर वाइज, तो इसमें आप लिख लें गुणबोधक विशेषण में सरल, कठिन, अच्छा, बुरा, भला, पापी, धर्मात्मा। आकार बोधक विशेषण में आता है लंबा, चौड़ा, गोल, तिकोना, सुंदर, कुरूप, नुकीला, सुडौल। ठीक है, स्थान बोधक में आता है बंगाली, राजस्थानी, मराठी, नीचा, ऊंचा, बाहरी, भीतरी। ठीक है, इसी तरह दुर्जन, क्रूर, अत्याचारी, बुरा, अस्वस्थ, उग्र, पतला, मोटा, गीला, सूखा, नीला, पीला, काला, सफेद। ठीक है, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। तो ये सारी जो चीजें हैं ये आपका जो है गुणवाचक विशेषण, जो गुण बताती हूँ, ठीक है, आकार बताती हूँ, समय बताती हूँ, देश बताती हूँ, उसकी स्थितियां बताती हूँ, ये गुणवाचक विशेषण होते हैं। ठीक है, दूसरा है संख्यावाचक विशेषण। ये वे विशेषण हैं जो संज्ञा एवं सर्वनाम दोनों को ध्यान दीजिएगा, इन शब्दों की संख्या बताते हैं, यानी नंबर्स, ठीक है, संख्या बताते हैं। जैसे जैसे दूसरा, तीसरा, पांचवा, है ना, दो, चार, पंद्रह, चौदह, दस, इस तरह से चौथा, पांचवा, दसवां, ये होता है, या चौगुना, तिगुना, दस गुना, बारह गुना इत्यादि। दोनों, चारों, तीनों, या एक एक, दो दो, या थोड़ा, बहुत थोड़ा, कुछ, ज्यादा, अधिक, ये चीज पांच लीटर दूध, दो किलो चावल, ये सारी चीजें आपका जो है इसमें आती हैं संख्यावाचक विशेषण में, जो संख्या को दर्शाता हो या किसी चीज की माप को दर्शाता हो, गणना को दर्शाता हो, तो ये होता है आपका संख्यावाचक विशेषण। और जो तीसरा है परिमाणवाचक विशेषण। जी हाँ, परिमाण। अच्छा, संख्यावाचक और परिमाणवाचक में डिफरेंस मैं आपको बताऊंगा कैसे क्या कुछ लोग संख्यावाचक को परिमाणवाचक समझ लेते हैं। परिमाणवाचक में जिस विशेषण से किसी वस्तु की माप तोल, माप तोल, देखिए इसमें संख्या है और इसमें माप तोल है, ध्यान दीजिएगा दोनों में फर्क है। परिमाण का बोध हो, ठीक है, उसे परिमाणवाचक कहते हैं। जैसे पांच लीटर दूध, पांच लीटर दूध, ठीक है। अब यहां पर जो दूध है वो सिर्फ पांच लीटर है, यानी नपा हुआ है। दो किलो चावल नपा हुआ है, आधा किलो गोभी नपा हुआ है, पांच लीटर तेल नपा हुआ है, पांच मीटर कपड़ा नपा हुआ है, ठीक है। तो ये माप तोल दर्शा रहा है, इसका मतलब परिमाणवाचक है। और संख्या मतलब होता है पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ठीक है, एक, दो, तीन, चार, पांच, ये संख्यावाचक होता है, ठीक है। लेकिन इसमें जो है संख्या के साथ साथ उसकी परिमाण कि वो कितना है उसकी माप अवश्य रहेगी। तो ये परिमाण और संख्यावाचक में अंतर होता है, ठीक है। और जो आपका चौथा विशेषण है संकेतवाचक विशेषण, ये संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों की ओर संकेत करते हैं, ठीक है। जैसे ये यहां पर देख लीजिए, ये, वे, वह इत्यादि इसका एग्जाम्पल है। मैं आपको उदाहरण में वाक्य बता दे रहा हूं। जैसे, ठीक है, आपको जो है देख सकते हैं मध्यम पुरुष उत्तम पुरुष में, जैसे ये टुकड़ा है ना, ये टुकड़ा गीला है, ठीक है, ये किताब या वह किताब अच्छी है। तो इस तरह जो है किसी चीज की ओर जब संकेत किया जाए तो वहां पर संकेतवाचक विशेषण होता है, ठीक है। अब आपको मैं कुछ याद रखने वाली चीजें बता दे रहा हूं, जैसे सर्वनामों में उत्तम पुरुष मैं, हम, मध्यम पुरुष तू, तुम और निजवाचक अपना विशेषण के रूप में ये प्रयुक्त नहीं होते हैं। जी हाँ, विशेषण की तीन अवस्थाएं होती हैं। देखिए इनकी अवस्थाओं की अगर हम बात करें तो पहली अवस्था है मूलावस्था, ठीक है, दूसरी अवस्था की अगर हम बात करें तो उत्तरावस्था बहुत जरूरी है, नोट्स जरूर बना लें, इसको लिख लें आप लोग कॉपी में। इनकी तीन अवस्थाएं, उत्तमावस्था, ठीक है, ये विशेषण की अवस्था है, मैं बता दे रहा हूं आपको। मूलावस्था क्या है? ये अवस्था गुण या दोषों को व्यक्त करती है। जैसे रोहन मोटा लड़का है, ठीक है, उसके गुण बताएगा या दोष बताएगा। यह वाक्य मोटे लड़के को मूलावस्था में व्यक्त करे, यानी उसकी जो मूल अवस्था है वो मोटापा है, ठीक है, या आप कह सकते हैं अच्छा, सुंदर इत्यादि। तो ये होता है। उत्तरावस्था में दो वस्तुओं की तुलना की जाती है, इसमें एक वस्तु की मूल अवस्था बताई जाती है, इसमें दो वस्तु में तुलना होती है। तुलना कैसे? देखिए, तुलना जैसे रीमा विनीता से अधिक सुंदर है या रोहन विनय से अधिक बुद्धिमान है, राम श्याम से तेज दौड़ता है, तो दो चीजों में कंपैरिजन होता है, तो वहां पर उत्तरावस्था होती है, ठीक है। इसके बाद आता है उत्तमावस्था। उत्तमावस्था में अनेक वस्तुओं में से किसी एक वस्तु को श्रेष्ठ ठहराया जाता है, ठीक है, यानी यहाँ पर एक की बात, यहाँ पर दो की बात, और यहाँ पर अनेकों में एक को चुना जाता है, अनेक से एक को चुन करके उसकी विशेषता बताई। जैसे वरदान कक्षा में सबसे श्रेष्ठ है, सोनिया सबसे अच्छी लड़की है अपनी कक्षा में, या मेरे परिवार में दादाजी सबसे बड़े या वृद्ध हैं, तो इस तरह की विशेषता बताई जाती है। तो ये हो गया आपका मूलावस्था, उत्तरावस्था और उत्तमा अवस्था, ठीक है। तो ये था विशेषण। आगे की वीडियो में हम बात करेंगे क्रिया के बारे में। जी हाँ दोस्तों, क्रिया बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके व्याकरण का, तो आप व्याकरण जो है आराम से पढ़ सकते हैं। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप स्पेशल ग्रुप, जी हाँ स्पेशल ग्रुप exammaster आप सब ने सुना होगा, हमारा व्हाट्सएप नंबर नोट कर लीजिए nine four five two two six seven four nine two. जी हाँ, चौरानवे बावन छब्बीस चौहत्तर बानवे हमारा व्हाट्सएप नंबर है। अगर आप लिखित, जी हाँ, लिखित के नोट्स और सीटेट एग्जाम प्राइमरी जूनियर दोनों के नोट्स हमारे पास टॉपिक वाइज आपको उपलब्ध हो जाएंगे। अगर आपको जुड़ना है तो इस नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज करें, अपना नाम लिख करके, और बताएं कि आप लिखित से जुड़ना चाहते हैं या ctet से जुड़ना चाहते हैं। It's very simple, हमारे पास आपको टॉपिक वाइज नोट्स मिलेंगे, उन्हीं पर लेक्चर्स मिलेंगे, आपको कोचिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों आ जाइए स्पेशल ग्रुप में, आपका स्वागत है आप सभी का। प्रक्रिया व्हाट्सएप पर बता दी जाएगी कैसे आपको जुड़ना है। तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much. अगला वीडियो लेकर के आएंगे हम क्रिया पर, तब तक के लिए आप सभी को शुभ दिन।